अगर कभी आपको एक समलंब चतुर्भुज दे दे, मतलब वो कुछ ऐसा दे दे कि इस तरह से एक चतुर्भुज दे दे और आपसे कहा जाए कि ये जो तिरछी भुजा है इसके मिड पॉइंट को, इसके आधे को और इसके आधे को ऐसे मिला दिया जाए, ठीक है। और अगर इस, इस वाली भुजा की लंबाई पूछे तो इसके लिए आप एक नाम दे लीजिएगा ए बी सी डी। अब अगर आपको ये हो गया ई और ये हो गया एफ, अगर आपको बताना हो ई एफ की लंबाई, ठीक है, तो कुछ नहीं करना है, आपको करना क्या होगा, ये ए बी और ये सी डी इसको जोड़ करके आधा कर दीजिए, क्या होगा, A B plus C D by two, ठीक है। फिर देखते हैं हम लोग, अगर आपको इस तरह से कुछ और दे, फिर अगर कहे कि एक समलंब चतुर्भुज है, ठीक है, और उस बार उसके विकर्णों को मिलाया गया, ये मिला दिया गया, ये भी मिला दिया गया, और कहे कि विकर्णों को आधा कर दिया जाए और आधा करने के बाद इसको मिला दीजिए, ठीक। और ये जो लंबाई है, अगर इसकी लंबाई अगर पूछ ले तो इस बार क्या करेंगे, नाम दे दिया गया हम लोगों ने ए बी सी डी, तो क्या करेंगे, D C minus A B by two, ये क्या हो जाएगा, इसकी लंबाई हो जाएगी, ठीक है ना। इसको अगर आपने ई एफ नाम दे दिया तो ई एफ की लंबाई कितनी हो जाएगी, D C minus A B by two. यानी सीधी सी बात है, आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि अगर कभी भी कोई समलंब चतुर्भुज हो और उसमें आपसे दो चीज़ें पूछी जाएंगी, अगर ये कहता है कि तिरछी भुजाओं के मिड पॉइंट को मिलाया जाए तो उनकी लंबाई कितनी होगी, तो अगर इसकी लंबाई अगर आपसे पूछे तो समांतर भुजाओं का योग बटा दो, क्या अगर इसकी लंबाई बताना हो तो समांतर भुजाओं का योग बटा दो। और अगर कहे कि विकर्ण को मिला दीजिए और उसको आधा किए, विकर्ण को आधा करके उनके बीच की दूरी अगर पूछे तो समांतर भुजाओं का अंतर बटा दो।
अगर कभी कोई ऐसा सवाल दे कि एक बिल्डिंग है, उस बिल्डिंग की चोटी से दो बिंदुओं को देखा जा रहा है, तो एक के साथ उसका जो अवनमन कोण है, ठीक है ना, और दूसरे के साथ जो कोण है, ये कोण जो है ना 30 डिग्री, ये 30 डिग्री है और ये कितना है, ये है 60 डिग्री। अगर ये कहता है कि यहाँ से यहाँ तक की दूरी 240 है, ठीक है, तो पूछ ले कि यहाँ से यहाँ तक कितना होगा, तो अगर ये 30 और ये 60 होगा तो ये जो दूरी होगी यह दूरी इस दूरी की आधी होगी, यानी ये कितना होगा, 120 होगा, ठीक है।
क्वेश्चन ये कह रहा है कि एक वस्तु को दो सौ चौंतीस रुपये में बेचने पे सत्रह परसेंट का <clears throat> लाभ होता है, तो वस्तु का क्रय मूल्य कितना है। यानी अगर उसको दो सौ चौंतीस रुपये में बेचा जा रहा है तो कितने का लाभ हो रहा है, सत्रह परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। तो ये पूछा जा रहा है कि सीपी कितनी है। तो ये जो दो सौ चौंतीस रुपये है ये एक सौ सत्रह परसेंट के बराबर है, ये बात हमको समझनी चाहिए। यानी दो सौ जो चौंतीस रुपया है ये बराबर है एक सौ सत्रह परसेंट के। तो एक परसेंट निकाल करके सौ परसेंट निकाल दीजिए, हो जाएगी सीपी। सीपी क्योंकि सौ परसेंट होती है। तो देखिए दो सौ चौंतीस को डिवाइड कर दीजिए एक सौ सत्रह से, ठीक है, एक सौ सत्रह से ये कटेगा तो कितने बार में जाएगा, दो बार में। और इसको अगर सौ से हम लोग मल्टीप्लाई कर दें तो आंसर आ जाएगा दो सौ, जो कि यही उसका क्या है, सीपी है।